तो जनाब हमारे JavaScript complete course में आज डे नंबर 24 और जनाब आज के दिन हम लोग JavaScript में immediately invoked function के बारे में जानने वाले हैं। ये फंक्शन क्या होते हैं, इनका यूज़ केस क्या होता है, कैसे यूज़ किया जाता है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। चलिए अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय गवाए। तो जनाब हम लोग आ चुके कंप्यूटर की स्क्रीन पे। आज हम लोग JavaScript में समझने वाले हैं immediately invoked function के बारे में। अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले किसी चीज़ को आप पढ़ रहे हैं तो उसके नाम में ही काफ़ी सारी चीज़ें छिपी होती हैं। आप लोग पूछोगे immediately invoked function क्या होता है, what is immediately invoked function, ठीक है। तो इमीडिएटली मतलब क्या होता है, जो तुरंत हो जाए, ठीक है, तुरंत मतलब कोई चीज आपने करा उसके बाद तुरंत वो रिएक्शन उसका मिल गया तो आप कहते हो बहुत ही इमीडिएटली ये काम हो गया, ठीक है। और Invoked Function का मतलब चल जाना, ठीक है। तो ऐसे फंक्शन जो डिक्लेयर होने के तुरंत बाद चल जाते हैं immediately Invoked Function कहलाते हैं। सबसे पहले इसकी ये डिफिनेशन बन जाएगी। तो कोई पूछता है what is immediately invoked function, तो आप बता सकते हो वे फंक्शन जो डिक्लेयर होने के तुरंत बाद चल जाते हैं immediately Invoked Function कहलाते हैं। पहली लाइन तो ये क्लियर। अब दो चीजें बचती हैं, how to use immediately function, मतलब इमीडिएटली फंक्शन कैसे बनाते हैं, कैसे यूज करते हैं, ठीक है। दूसरा use case of immediately invoked function, कि भैया अगर immediately Invoked Function तुरंत चल जाता है तो इसके यूज केस क्या है, कहां पर यूज करते हैं, तो वो भी हम लोग जानने वाले हैं। वन बाय वन चलते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको समझते हैं कि इमीडिएटली immediately Invoked Function बनाते कैसे हैं। तो नॉर्मल फंक्शन कैसे बनता है, इस तरीके फंक्शन कीवर्ड लिखा, फंक्शन का आपने कुछ नाम दे दिया मान लो इस तरीके से, और पैरेंथेसिस ब्रैकेट बनाया, ठीक है। पैरेंथेसिस ब्रैकेट बनाने के बाद ये बन गया फंक्शन। अब इसको चलाना है तो आप क्या कर सकते हो, इस फंक्शन के साथ साथ इसके नाम को कॉल कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ अगर लिखा सो और इस तरीके करा तो ये क्या हो गया सर, ये आपका फंक्शन कॉल भी हो गया। इतना तो आपको मैं पढ़ा चुका हूँ, ये फंक्शन कॉलिंग है और ऊपर क्या है, फंक्शन डिफिनेशन है, जहां पर आप फंक्शन को डिक्लेयर कर रहे हो। बट इसके बाद मैंने आपको पढ़ाया था एनोनिमस फंक्शन। एनोनिमस फंक्शन वे फंक्शन होते हैं जिनको हम लोग नाम नहीं देते। जैसे यहाँ पर हम लोग ने इसको नाम दे रखा है सो, अगर इसको हम लोग हटा दें तो सर अब ये बन चुका है एक एनोनिमस फंक्शन, ठीक है। एनोनिमस फंक्शन कहाँ यूज होते हैं वो मैंने पिछली वीडियो में आपको बता रखा है, बेकार का मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करने वाला हूँ। फिलहाल इतना बता दूं कि एनोनिमस फंक्शन हम लोग जब बनाते हैं, जब मान लो कहीं पर देखो अगर आप किसी फंक्शन को नाम देते हो तो मेमोरी उसके नाम को याद रखती है, पर अगर हमको चाहिए कि यार वो नाम ना याद रखे, कोई भी स्टोरेज ना रखे, हमको तुरंत उस चीज़ का यूज़ करना है तो एनोनिमस फंक्शन बनाते हैं। तो अभी क्या है, एनोनिमस फंक्शन है ये। इसके अंदर अगर मैं लिखूं लेट और एज, एज के बाद मैं कह दूं एज इसकी अभी 16 है, ठीक है। और मैं यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग करता हूँ और यहाँ पे मैं क्या लिखता हूँ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एज को कॉल कर लेता हूँ। कुछ लिखने से पहले मैं डायरेक्ट एज को कॉल करता हूँ। क्या ये रन होगा? जाहिर सी बात है सर ये रन नहीं होगा। इसलिए नहीं होगा क्योंकि इस फंक्शन को आपने कॉल नहीं किया, और कॉल करोगे भी कैसे, क्योंकि ये आपका एनोनिमस फंक्शन है। आप पिछली वीडियो जिन्होंने देखी होगी वो तो जानते होंगे कि सर एनोनिमस फंक्शन अगर आप बना रहे हो तो आपको कॉल करने के लिए इसको एक वेरिएबल में डालना होता है, मतलब कुल मिलाकर इसको एक एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करना होता है।
अब अगर पिछली वीडियो नहीं देखी किसी ने यार तो वो जाहिर सी बात है कंफ्यूज रहेगा कि सर ये क्या बता रहे हो आप, एक्सप्रेशन क्या होता है, तो पिछली वीडियोस आपको देखना जरूरी होता है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए मैं यहाँ पे ये आपसे कहना चाहता हूँ कि जब भी आप एनोनिमस फंक्शन बनाते हो तो क्या होता है कि सर आप उसको कुल मिला के ये करना होता है कि एक फंक्शन एक्सप्रेशन में कन्वर्ट करना होता है। और फिलहाल देखो एक एरर भी आ रहा है, syntax error, function statement require a function name, मतलब जो आपने फंक्शन बनाया उसको एक फंक्शन नेम की जरूरत है। तो सर मैं फंक्शन नेम तो दे नहीं सकता हूँ क्योंकि मुझे एनोनिमस फंक्शन चाहिए, तो मैं क्या करता हूँ इसको एक वेरिएबल में कन्वर्ट करके दिखाता हूँ। फिलहाल मैंने कहा लेट सो नाम से मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ और इसके अंदर इस फंक्शन को डाल दिया। अभी हम लोग क्या समझ रहे हैं, एनोनिमस फंक्शन के बारे में ही समझ रहे हैं। अभी हम लोग ने immediately invoked function के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं समझा है, वो भी मैं बताऊंगा। अब क्या ये बन गया, इसको बोलते हैं फंक्शन एक्सप्रेशन। जब किसी फंक्शन को किसी वेरिएबल के अंदर डाल दिया जाता है तो उस फंक्शन को हम लोग फंक्शन एक्सप्रेशन बोलते हैं। ये वेरिएबल है सर, ठीक है, ये आपका फंक्शन है, इसको हम लोग ने क्या कर दिया, इस वेरिएबल के अंदर डाल दिया है, इस वजह से ये अब आपका एक एनोनिमस फंक्शन बन चुका है या फिर फंक्शन एक्सप्रेशन बन चुका है, आप ये बोल सकते हो। अगर इस फंक्शन को चलाना है तो आप इस वेरिएबल के नाम को लिखें इस तरीके से, देन ये चल जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, मैं चलता हूँ ब्राउजर पे, आ जाते हैं, तो ये देखिए 16 इसने प्रिंट करा दिया। अब बात कर लेते हैं immediately invoked function के बारे में। तो मैं यहाँ पर इसको जो वेरिएबल के अंदर डाल रखा है इसको हटा देते हैं, ठीक है। अब ये फंक्शन बना, इसको अगर मुझे तुरंत चलाना है, मतलब तुरंत मतलब जैसे ये डिक्लेयर हुआ इसके तुरंत बाद इसको रन भी कराना है, ठीक है, तो इसको immediately invoked function बनाना पड़ेगा। तो इस पूरे फंक्शन को सर आप क्या करें, उठा लें इस तरीके से, उठा लिया, एक पैरेंथेसिस ब्रैकेट नॉर्मल से बना लें। पैरेंथेसिस ब्रैकेट ये वाला ब्रैकेट होता है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये लीजिए एक सेकेंड, ये लीजिए सर, ठीक है, और जूम कर देता हूँ। अब जो फंक्शन आपको बनाना है immediately invoked function, तो आपने पहले से एक फंक्शन बना रखा था, उसको इस फंक्शन के अंदर डाल देना है। ध्यान दीजिए ये मेरा पुराना वाला फंक्शन है जो अभी मैंने बनाया था, ये लीजिए, इसको मैंने क्या किया है, देखिए यहाँ से यहाँ तक का आपका फंक्शन है, इसको मैंने इन पैरेंथेसिस ब्रैकेट के अंदर डाल दिया है। डालने के बाद सर लास्ट में ये क्या कर सकते हैं आप, सेम यहाँ पे नीचे आए और एक पैरेंथेसिस ब्रैकेट और इस तरीके से बनाएं और एक सेमी कॉलन लगा दें, तो ये क्या बन गया सर, immediately invoked function बन चुका है, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख देना चाहता हूँ, ये बन चुका है सर आपका immediately invoked function, ठीक है, फंक्शन, ठीक है। तो ये सर immediately invoked function बन चुका है। अब सर क्या कहना चाहेंगे, इसको पहले रन करके दिखाते हैं, फिर आपको बताते हैं कि यूज केस क्या हुआ। इसने क्या कहा है कि nine is not a function at, इसमें क्या लिखा हुआ है, ये 9, ये फालतू का लिखा हुआ था इस वजह से इसको हटाया। देन अब देखिए 16 प्रिंट हो रहा है, तो ये बन चुका है immediately invoked function. मतलब ये फंक्शन बना, फंक्शन बनने के बाद हम लोग ने इसको क्या किया, एक पैरेंथेसिस ब्रैकेट में डाल दिया। ध्यान से देखिए पैरेंथेसिस ब्रैकेट है, इसके अंदर उस फंक्शन को डाल दिया जिसको मुझे इमीडिएटली इन्वोक कराना था, मतलब तुरंत चलाना था डिक्लेयर होने के बाद। तो ये बन गया immediately invoked function. तो अगर दो चीजें क्लियर हैं, what is immediately invoked function, तो आप बता सकते हो वे फंक्शन जिनको मुझे डिक्लेयर करने के तुरंत बाद चलाना होता है वो immediately Invoked Function कहलाते हैं। How to use immediately invoked function, तो कोई भी फंक्शन बना लो, कोई भी वेरिएबल बना लो, उसको क्या करो पैरेंथेसिस ब्रैकेट में, मतलब फंक्शन बनने के बाद उस फंक्शन को एक पैरेंथेसिस ब्रैकेट में डाल दो और then parenthesis bracket को क्या करो, यहाँ पे लिख के सेमीकोलन लगा दो, मतलब कॉल कर दो। ये बन गया immediately Invoked Function. अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है क्यों ऐसा क्यों करना है, इन फंक्शन को बनाना क्यों है, इन फंक्शन को हम लोग को चाहिए क्यों। मान लो कोई चीज आपको JavaScript में पढ़ाई जा रही है तो आप क्वेश्चन कर सकते हो कि सर आपने immediately Invoked Function बनाया तो इसका यूज केस क्या है, कहां पर देखने को मिलेगा। तो सर बहुत सारे यूज केस हैं, वैसे तो ऐसे गिनाए नहीं जा सकते हैं, पर तीन आपको मैं ऐसे यूज केस बताता हूं जो आपको सही में लगेंगे कि हाँ यहाँ पर हम यूज कर सकते हैं। पहला सर, पहले तो मैं क्या करता हूँ सारे कोड को क्या करता हूँ यहाँ से हटाता हूँ। पहला यूज केस है global variable and local variable के through. Global variable and local variable के थ्रू कहने का क्या मतलब है, जैसे अगर मान लो मैंने एक वेरिएबल बनाया लेट नेम, ठीक है, मैंने क्या बनाया लेट नेम इक्वल टू और मैं यहाँ पे लिख दिया अपना नाम S H U B H M Shubham, ठीक। शुभम लिखने के बाद अब क्या हुआ, मेमोरी के अंदर एक वेरिएबल बन गया और वहां पर शुभम आ गया एक कंटेनर के अंदर। तो क्या हुआ सर, अब हमारी JavaScript या फिर हम बोल सकते हैं हमारी जो रैम है वो इस वेरिएबल को पहचानती है और ये हमारे रैम मतलब स्टोरेज के अंदर बन चुका है, ठीक है। उसी तरीके अगर मैं यहाँ पे एक और वेरिएबल बना दूं, उस वेरिएबल के अंदर डाल दूं 36, ठीक है, तो अब क्या बन गया, एक और वेरिएबल बन चुका है। तो इन दोनों वेरिएबल ने क्या करा, स्टोरेज ले लिए मेमोरी के अंदर। तो अगर इसी तरीके से आप बहुत सारे वेरिएबल्स बनाते जाओगे तो क्या करेंगे, वो मेमोरी को कंज्यूम करते रहेंगे, स्टोरेज लेते रहेंगे। अब बहुत सारी एप्लीकेशंस बनती हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स बनते हैं, अगर हम प्रोग्रामर इस चीज़ का ध्यान नहीं रखेंगे कि स्टोरेज कितनी कंज्यूम हो रही है या रैम कितनी कंज्यूम हो रही है, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट हो जाने वाली है। मान लो आप कोई सॉफ्टवेयर बना रहे हो जो बहुत ज़्यादा रैम ले रहा है, तो क्या करेगा, वो सिस्टम को हैंग कर देगा, नॉर्मल सिस्टम उसको चला नहीं पाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक फंक्शन बनाते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे फंक्शन बनाया और अगर आपको लोकल वेरिएबल और ग्लोबल वेरिएबल का कॉन्सेप्ट पता है तो आप जान जाएंगे। मान लो मैंने सो नाम से फंक्शन बनाया, ठीक है, और इसके अंदर इन वेरिएबल्स को डाल दिया उठा के, ठीक है। इसके अंदर जब हम लोग ने इनको डाल दिया तो अब क्या होगा, इनको यूज करने के लिए मैं कंसोल डॉट लॉग कर लेता हूं इनको, कंसोल डॉट लॉग, ठीक है। और करने के बाद मैं एक के अंदर नेम को कॉल करा लेता हूं यहाँ पे, और एक के अंदर मैं अपने एज वाले वेरिएबल को कॉल करा लेता हूँ, ठीक है, इसके अंदर एज वाले को कॉल करा लेता हूँ, ओके।
अब क्या होगा, जब आप कोई ग्लोबल वेरिएबल बनाते हो तो वो हमेशा के लिए मेमोरी में रहता है, मतलब उसको स्टोरेज मिलती है, एक परमानेंट स्टोरेज। पर जब आप, आप किसी फंक्शन के अंदर इन वेरिएबल्स को डाल देते हो तो ये क्या हो गया, ये लोकल वेरिएबल्स हो गए। और लोकल वेरिएबल्स की खासियत क्या होती है समझिएगा सर। सबसे पहले आपका जो भी, वैसे तो कंपाइलर आप बोल सकते हो, पर आपकी JavaScript एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है तो ये इंटरप्रेटर की बात करते हैं। मान लो जो भी इसको रन करने आ रहा है, रन करने वाली मशीन जो भी आ रही है वो देखेगी अच्छा फंक्शन बना हुआ है सो नाम से, इस फंक्शन के अंदर क्या है, एक वेरिएबल बना है नेम नाम से जिसकी वैल्यू है शुभम, ठीक। इसने एक फंक्शन बनाया मेमोरी के अंदर, ध्यान से सुनना। फिर उसने देखा एक एज नाम से वेरिएबल बना है, उसकी वैल्यू क्या है 36, ठीक है। फिर वो देख रही है कि कंसोल डॉट लॉग फंक्शन की मदद से या मेथड की मदद से नेम को रन किया जा रहा है, तो वो रन कर देगी। फिर कंसोल डॉट लॉग की मदद से ये देखेगी एज को रन किया जा रहा है, मतलब कॉल किया जा रहा है, वो कॉल कर देगी। उसके बाद वो देखेगी कि फंक्शन कहाँ पे खत्म हुआ, फंक्शन इस कर्ली ब्रैकेट के बाद खत्म हो गया। अब इसके बाद सर जैसे ही आप बाहर आते हो ये सारे वेरिएबल्स मेमोरी से हट जाते हैं, मतलब ये उतनी देर के लिए बनते हैं जितनी देर के लिए फंक्शन चल रहा है। फंक्शन खत्म होने के बाद इन वेरिएबल्स का भी अस्तित्व खत्म हो जाता है। अब रैम को तो पता ही नहीं है कि नेम नाम का वेरिएबल क्या होता है, एज नाम का वेरिएबल क्या होता है। देखो मैं इस फंक्शन को सबसे पहले कॉल करके दिखाता हूं। इस फंक्शन को मैंने ये कॉल किया, ठीक है, और कॉल करने पे इन्होंने देखो ऊपर मेरा नाम और मेरी एज प्रिंट कर दी। बट अगर मैं यहाँ पे कॉल ना करूं और इसी वेरिएबल को, मान लो ये नेम वाले वेरिएबल को इस फंक्शन के बाहर यूज करने की कोशिश करूं, तो क्या ये हम यूज कर पाएंगे? देखते हैं सर। इस लाइन को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ से हटाकर इसको बाहर ले आते हैं जरा, और अब देखते हैं इसको कॉल करने की। तो देखिए क्या बताएगा, यहाँ पे इसने आंसर ही नहीं दिया क्योंकि इसको पता ही नहीं है कि नेम नाम का वेरिएबल है भी। और यहाँ पे देखिए एक लाइन भी बन के आ चुकी है जो कि JavaScript दिखा रहा है कि यहाँ पे भैया नेम नाम का कोई वेरिएबल बना ही नहीं है। तो लोकल वेरिएबल्स क्या होते हैं सर? लोकल वेरिएबल्स ऐसे वेरिएबल्स होते हैं जो आप किसी फंक्शन के अंदर बनाते हो और ये उतनी देर के लिए बनते हैं जितनी देर के लिए फंक्शन चलता है। और ग्लोबल वेरिएबल क्या है? ग्लोबल वेरिएबल मतलब अगर आप बाहर कोई फंक्शन बना देते हो, मान लीजिए मैंने कहा let let name is equal to Rahul, ठीक है, मैंने राहुल कर दिया। अब सर देखिए अब हमारा राहुल क्या हो जाएगा, चल जाएगा, आ गया। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, जो वेरिएबल्स ऐसे हैं जो मुझे परमानेंट यूज नहीं करने, मुझे थोड़ी देर के लिए यूज करने हैं, तो उनको हम लोग क्या करते हैं, एनोनिमस फंक्शन के अंदर डाल के तुरंत इन्वोक करा देते हैं। तुरंत इन्वोक करा देते हैं इसलिए कि हमको तुरंत यूज करना है। हमको वो वेरिएबल्स ग्लोबल में बनाने होते हैं जिनको हम लोग बार बार यूज करते हैं। मान लो यहाँ पर यूज किया, इसके बाद आगे भी हम लोग यूज कर सकते हैं कहीं पे, तो ऐसे वेरिएबल्स जिनको हम लोग को अलग अलग जगह में कई बार यूज करना होता है उनको हम लोग ग्लोबल में बनाते हैं। पर जो वेरिएबल सिर्फ एक बार यूज करने हैं या तुरंत का तुरंत यूज करने हैं उनको हम लोग क्या करते हैं, फंक्शन के अंदर बना देते हैं। अब मान लो ये फंक्शन है, इसको मैं क्या करूं, एनोनिमस फंक्शन में कन्वर्ट कर दूं, ठीक है। एनोनिमस फंक्शन में कन्वर्ट करके इसको इमीडिएटली इन्वोक करा दूं। इमीडिएटली इन्वोक कराने के लिए मैं क्या करूंगा, इस लाइन को हटा दूं फिलहाल, इस पूरे फंक्शन को उठा लूंगा इस तरीके से, उठा लिया सर, पैरेंथेसिस ब्रैकेट बनाया, इसके अंदर ही पूरे फंक्शन को डाल दिया।
और इस फंक्शन को तुरंत चलाने के लिए क्या करते हैं सर, इस तरीके से पैरेंथेसिस ब्रैकेट से कॉल करा देते हैं। अब ये देखिए चल जाएगा सर। और क्या करते हैं, इस ऊपर वाली लाइन को भी हटा देते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए एज मेरी प्रिंट हो जाएगी, ओके। तो कहने का क्या मतलब है कि अगर आप कोई वेरिएबल बना रहे हो ग्लोबल मेमोरी के अंदर, उसको अगर आपको बार बार यूज करना है, अलग अलग तरीके से यूज करना है, तब तो ग्लोबल बनाना ठीक लगता है। पर ऐसे वेरिएबल जिसको आपको तुरंत यूज करना है एक बार, मान लो एज है, एज हमको बार बार तो यूज करनी नहीं हो सकती है, एक बार यूज करनी है, तो उसको क्या करते हैं हम लोग एक फंक्शन के अंदर डाल देते हैं। और फंक्शन के अंदर डालने से क्या होता है कि हमारी स्टोरेज नहीं लेता है, मेमोरी कम कंज्यूम होती है, क्योंकि भैया जितनी देर के लिए फंक्शन चलेगा उतनी देर के लिए वेरिएबल बनेंगे और इनका यूज होगा। जहां ये फंक्शन खत्म तहां इनका अस्तित्व भी खत्म, इनकी कोई भी स्टोरेज नहीं रहेगी, इनकी कोई स्टोरेज लोकेशन नहीं रहेगी, ना ही मेमोरी इनको जानेगी कि ऐसा कोई वेरिएबल बना था। ओके, ये पहला यूज केस था। अब दूसरा यूज केस भी इसी तरीके है कि मान लो मैं क्या कहता हूं, मैंने कहा लेट नेम नाम से एक वेरिएबल बनाया और इस तरीके से मैंने कहा शुभम, ठीक, मैंने इसके अंदर शुभम डाल दिया। अब मैं चाहता हूं कि एक और मैं नेम नाम से वेरिएबल बनाऊं इस तरीके से, और मैं क्या करता हूं यहाँ पे उसका नाम राहुल रखना चाहता हूं, ठीक है। तो सर जब मैं इसको कॉल करूंगा तो क्या हो जाएगा, देखिए मैं कॉल करने से पहले दिखा दूं, यहाँ पे दिखाएगा कि error name has already been declared. तो ये तो रूल तो पहले ही पढ़ा दिया जाता है वेरिएबल वाले चैप्टर में, फर्स्ट चैप्टर में ही हम लोग पढ़ा देते हैं कि सेम नाम से दो वेरिएबल्स नहीं बनाए जा सकते हैं एक मेमोरी में, ठीक है। तो सेम नाम से भैया दो वेरिएबल बनाए हुए हैं, तो यार गलत बात है, ऐसा नहीं हो सकता है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक वेरिएबल को फंक्शन के अंदर डाल देंगे। तो फंक्शन के अंदर डालने के बाद क्या होगा, तुरंत के तुरंत हम लोग यूज भी कर सकते हैं। इस तरीके से हम लोग ने किया और इस तरीके से प्रिंट किया, और अगर इसको हमको प्रिंट अभी कराना है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, करा भी सकते हैं कंसोल डॉट लॉग करके, कंसोल डॉट लॉग, और करने के बाद इसके अंदर क्या है, नेम नाम का वेरिएबल, इसको डाल दिया। देन इसको हम लोग क्या करते हैं, इमीडिएटली इन्वोक्ड में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इस पूरे फंक्शन को उठाया इस तरीके से, पैरेंथेसिस ब्रैकेट डाला, इसके अंदर फंक्शन पेस्ट कर दिया, और पेस्ट करने के बाद क्या करते हैं, इसको उठा के इस जगह करके यहाँ पे नीचे कॉल करा देते हैं। ये सर मैंने कॉल करा दिया। कॉल कराने का मतलब क्या है, वो जो immediately Invoked Function है उसको तुरंत चलाना, ठीक है। ये लाइन आपकी कॉलिंग वाली है जो ये आप देख रहे हो, ये ये ठीक है। इसको अब रन करते हैं तो देखिए यहाँ पर राहुल भी प्रिंट हो गया, और मैं क्या कहता हूँ, मैं शुभम को भी प्रिंट कराना चाहता हूँ तो मैं शुभम को भी करा सकता हूँ। तो सेम नाम से अगर आपको दो वेरिएबल बनाने हैं तो आप क्या कर सकते हो, उनको फंक्शन के अंदर डाल सकते हो। तो देखिए शुभम भी प्रिंट हो रहा है, राहुल भी प्रिंट हो रहा है, और दोनों का वेरिएबल नेम भी सेम है, नेम नेम देखो, ठीक है। तो अगर आपको सेम नाम से दो वेरिएबल या दो से अधिक वेरिएबल्स बनाने हैं तो अभी आप इनको क्या कर सकते हो, इमीडिएटली Invoked Function के अंदर डाल सकते हो, हो जाएगा। क्योंकि ये लोकल एक ग्लोबल मेमोरी में बना है। ये वाला जो फंक्शन है ये ग्लोबल में बना है मेमोरी में, ठीक है। और ये वाला सर कहाँ पे बना है, ये लोकल बना है क्योंकि ये फंक्शन के अंदर है, ठीक है, लोकल मेमोरी में बना हुआ है। दो यूज केस समझ में आए सर। तीसरा यूज केस क्या है, हम लोग जब भी coding programming करते हैं किसी भी लैंग्वेज में हो, तो हम लोग क्या करते हैं, अगर हम लोग ने कुछ बड़ा कोड लिखा है तो हम लोग उसको क्या करते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा देते हैं कम्युनिटी में। जैसे गिटहब है, गिटहब के अंदर डाल देंगे, कोई भी उसका यूज कर सकता है। तो हम लोग क्या करते हैं, खुद भी दूसरे को कोड देते हैं और दूसरे का कोड यूज भी करते हैं। JavaScript के अंदर आप कुछ बना रहे हो तो हो सकता है किसी ने ऑलरेडी उसकी लाइब्रेरी बना के रखी हो या थर्ड पार्टी कोड बना के रखा हो, और उसका कहने का क्या मतलब है कि आप डायरेक्ट उसको HTML के साथ इंक्लूड करें, यूज करें और यूज कर सकते हैं, आपको बनाने की जरूरत नहीं है। तो ऐसे में क्या होता है, कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करने का, कॉन्फ्लिक्ट हो सकती है कि दोनों में विरोधाभास पैदा हो सकता है, आपके कोड और जो दूसरे का कोड आप यूज कर रहे हो उसमें। तो उसके लिए भी हम लोग इन फंक्शंस का यूज करते हैं। सर कैसे, थोड़ा सा एग्जांपल दीजिए, मैं दिखाता हूँ। मैंने मान लो यहाँ कहता हूँ थर्ड पार्टी डॉट जी एस नाम से मैंने एक फाइल बनाई, ओके। इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, मैं मान लो एक फंक्शन बनाता हूँ लेट एज नाम से, ठीक है। एज की वैल्यू मैंने रख दी 48 ईयर्स, ठीक है। और फंक्शन बनाया एक, फंक्शन को मान लो मैंने कहा सो नाम से फंक्शन बनाया, ये एनोनिमस फंक्शन नहीं है, ये नॉर्मल फंक्शन है, ठीक है। इसके अंदर कॉल करा देते हैं, तो कॉल कराने के लिए कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर क्या करना है, एज को कॉल करा देना है। ये क्या है सर, ये थर्ड पार्टी का कोड है, ओके, चल जाएगा। कैसे चलेगा, इसको हम लोग को भैया लिंक करना होगा HTML के साथ, तो लिंक कर लेते हैं कंट्रोल डी, और यहाँ पे बस हम लोग को क्या करना है, मेन डॉट जी एस की बात यहाँ पे थर्ड पार्टी डॉट जी एस ये कर दिया, ठीक। अब अगर जब आप किसी के कोड को अपने कोड के साथ कनेक्ट करते हो, या आपका कोड नहीं है किसी दूसरे के लिखा हुआ कोड है, तो ये सर एक दो लाइन का नहीं होता है, 500, 1000 लाइन, 1500, 2000 लाइन का भी हो सकता है, ठीक। तो क्या आप इसके कोड को पढ़ने बैठोगे? नहीं बैठोगे। पहली बात, जिसने कोड लिखा है उस वो भी नहीं जानता कि आप क्या लिखने वाले हो, उसने अपना कोड लिख के आपको दे दिया, ठीक है। अब हो सकता है कि आप भी अपनी फाइल के अंदर सेम यही कोड लिख दियो हो, मतलब एज नाम का वेरिएबल बना दो, 48 ईयर्स आप कराना चाहते हो कंसोल, ठीक है। तो मान लो आपने लेट यहाँ पे एज नाम से एक वेरिएबल बनाया, और 48 की जगह मैं कहता हूँ 49 भी लिख दो, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। और फंक्शन शो नाम से आपने कॉल करा दिया, ठीक, कंसोल डॉट लॉग, और आपने यहाँ पे क्या किया, इसको कॉल करा दिया एज को, ओके। अब क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगी। कॉन्फ्लिक्ट मतलब विरोधाभास। आपका भी कोड सर लगभग सेम ही है, ठीक है, और दूसरे वाले का भी सर कोड लगभग सेम है, और आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि साला गड़बड़ी कहाँ पे आ रही है। मतलब आपने यहाँ पर भी सर उसने वही कोड लिखा हुआ है, आपने भी गलती से मान लो वही नाम से वेरिएबल बना रखा है, वही नाम से फंक्शन बना रखा है, ऐसा हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है।
मान लो डेढ़ हजार लाइन, दो हजार लाइन के बीच में हो सकता है दो तीन लाइन का कुछ ऐसा कोड लिखा हो जो आपके कोड से मैच करता हो। आपने भी एज नाम से एक वेरिएबल बना रखा हो, उसने भी एज नाम से एक वेरिएबल बना रखा हो, और दोनों यार कनेक्ट भी सेम आपकी फाइल से, सेम HTML फाइल से। तो अब अब जब आप इसको रन करोगे तो क्या आएगा, यहाँ पे दिखेगा identifier age has already been declared. मतलब भैया जो आपने आइडेंटिफायर बनाया है, वेरिएबल्स को हम लोग आइडेंटिफायर बोलते हैं, ठीक है। तो एज नाम का जो आइडेंटिफायर बनाया है, जो वेरिएबल बनाया है, वो ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है। किसमें डिक्लेयर्ड है? थर्ड पार्टी डॉट जीएस में। तो यार अब गड़बड़ हो गई, जब आप देख रहे हो कि यहाँ पे यार हमने भी बनाया है और इसने भी पहले से डाल रखा है, तो क्या हो सकता है, या तो आप उसका नाम चेंज कर दो। अगर नाम नहीं चेंज करते हो तो क्या हो सकता है, इसका सॉल्यूशन हो सकता है कि आप इसको एक immediately invoked function में कन्वर्ट कर दो। कैसे कर सकते हो, ये सारे कोड को इस तरीके उठाओ, पैरेंथेसिस ब्रैकेट बनाओ, इसके अंदर डाल दो, डाल दिया। अब इसके बाद जैसे ये हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको इमीडिएटली इन्वोक करने के लिए नीचे आ जाते हैं और इस तरीके से कर सकते हैं। अब सर ये देखिए, ओके, इसको रिफ्रेश करते हैं, इसने क्या बताया, unexpected identifier age, okay, min dot G S में। तो दूसरे वाले का चलने लगा, इसमें क्यों नहीं चल रहा है, एक सेकंड मैं इसको देख लेता हूँ जरा। एज नाम का वेरिएबल बना हुआ है, जबकि मैंने इसको क्या कहते हैं इमीडिएटली Invoked Function के अंदर डाल रखा है। तो हम लोग करेंगे क्या, देखो इसमें इसको जैसे नाम दे रखा है तो नाम मत दो फंक्शन को, हम नाम देने की क्या जरूरत है, और नाम नहीं दोगे तो कॉल करने की क्या जरूरत है, क्योंकि हम लोग इमीडिएटली इन्वोक करा रहे हैं ना। तो जब इमीडिएटली इन्वोक कराया जाता है तो फिर नाम देने की जरूरत ही क्या है, फिर नाम देने की क्या जरूरत है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, ये लाइन को थोड़ा सा सही करते हैं, मतलब स्पेसिंग को बस सही करते हैं, बाकी सब चीजें लगभग सेम है, ठीक है। इसको उठाओ, यहाँ पे रखो जहाँ कॉलिंग हो रही है, ठीक है। और यहाँ पे आपको लगाना होगा एक सेमी कॉलन, क्योंकि सेमी कॉलन के बिना कोड यार गड़बड़ी करेगा ही, हंड्रेड परसेंट करेगा। ओके, और इस लाइन को उठाओ, इसको क्या करो, इस immediately Invoked Function के अंदर डाल दो। डाल दिया सर, ओके, एक सेकेंड, कंट्रोल जेड। इस लाइन को मैंने उठाया सर, पूरी लाइन को नहीं उठाना है, ये कभी-कभी एडिटर भी सर अपने आप के काम करता है, बस इतना उठाओ, ठीक है। और उठाने के बाद immediately Invoked Function के अंदर डाल दो, डाल दिया सर, ठीक है। अब ये पूरा फंक्शन लगभग लगभग हमारा सर बन चुका है, इसको मैं थोड़ा सा सही कर देता हूँ, इतने लाइन को भी थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ। अब सर ये क्या होगा, अब ये रन होगा, ठीक है। और इसको रन करा के सर देख लेते हैं, और बस इसको इस तरीके से सेमीकॉलन यहाँ जो लगा था ये वाले सेमीकॉलन नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पे हम लोग खुद ही कॉल कर रहे हैं। अगर आप सोचो सेमीकॉलन यहाँ पे लगा दोगे बाय मिस्टेक, अगर मैंने कहा भी हो लगाने के लिए तो आप ना लगाना, क्योंकि यहाँ पर लगाने का मतलब क्या है कि इस फंक्शन को आप क्लोज कर दोगे। सेमीकॉलन का सिद्धांत होता है कि जहां पर ये लग जाता है वहां से चीजों को एंड कर देता है, क्लोज कर देता है। तो अगर ये यहाँ पर क्लोज हो जाएगा तो फिर यहाँ पे कॉल कैसे होगा, तो यहाँ पर सेमीकॉलन नहीं लगेगा, यहाँ वाला बस लगेगा, इसको लगाने की जरूरत है।
आइए देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए 49 भी प्रिंट हुआ, 48 भी प्रिंट हुआ। 49 कहाँ है सर? आपकी JavaScript फाइल में देखिए यहाँ पे दिखा भी देता है कि आप मेन डॉट जेएस में पड़ा हुआ है। और 48 कहाँ पर है? थर्ड पार्टी डॉट जेएस में। कोड लगभग सेम है, देखिए इसका भी कोड सेम है लगभग और आपका भी सेम है, आपने बस यहाँ पे वैल्यू को चेंज कर रखा है। पर आपने थोड़ा सा बस होशियारी का काम ये किया कि आपने पर इसको एक immediately invoked function के अंदर डाल दिया इस वेरिएबल को। मान लो आप वेरिएबल का नाम नहीं चेंज करना चाहते तो देखो दो ही सिचुएशन है, या तो नाम चेंज कर दो तो कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट नहीं होगा, और अगर आप नाम नहीं चेंज कर सकते हो किसी कारण से तो उसको क्या करो, इस पूरे फंक्शन के अंदर एक बनाकर immediately invoked function के अंदर डाल दो और उसको भैया कॉल कर दो सिंपल सा, तो भी आपका चल जाएगा। तो हम लोग इसके लिए भी, इस सिचुएशन के लिए भी करते हैं। तो जो शुरुआत की दो सिचुएशन बताई थी वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट ये भी है, पर ये कभी-कभी होता है ऐसा, ठीक है। जनरली कोड मैच करता है पर हम लोग उसको सॉल्व कर लेते हैं। ऐसे काफी सारे यूज केस हैं, उनको आपको क्या होगा समय के साथ, अभी जब आगे हम लोग बढ़ेंगे और भी चीजें सीखेंगे धीरे-धीरे और जो प्रोजेक्ट बनाएंगे तो वहां पर आप देखोगे कि कहाँ पर कौन चीजें यूज हो रही हैं, तब ऐसा ज्यादा यूज केस आपको दिखेगा। फिलहाल तीन यूज केस आपको ये क्लियर कर दिए होंगे कि हाँ immediately invoked function की जरूरत तो है कहीं ना कहीं। ओके, तो तीनों चीजें clear. What is immediately invoked function? Immediately invoked function वे होते हैं जो डिक्लेयर होने के तुरंत बाद चलाए जाते हैं। How to use immediately invoked function तो आपके सामने है सर, आप कैसे कर सकते हो, पैरेंथेसिस बना के उसके अंदर फंक्शन को डाल दो और इस तरीके कॉल कर दो, ठीक है। और यूज केस आपको तीनों पता ही चल गए। तो ये वीडियो कैसी लगी आप प्लीज कमेंट में मुझे बताएं, अपना फीडबैक दें कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। और वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं जिससे मुझे भी थोड़ी मोटिवेशन मिलती है। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली interesting coding videos and question notification आप लोग को मिलती रहेगी। जनाब आज की वीडियो में इतना ही था। Thanks for watching friends, जय हिंद जय भारत।